सब्सक्राइब कीजिए techno Vikrant Channel को और बेल आइकन बजाइए, ऑल कीजिए लेटेस्ट अपडेट वीडियो देखने के लिए।
हेलो दोस्तों, techno vikrant में आप सभी का स्वागत है। सो फाइनली Realme वालों ने अपने Realme GT 2 के अंदर Realme UI 4.0 based on Android 14 का new software update rolling out करना स्टार्ट कर दिया है। और इस अपडेट को मैंने अपने डिवाइस के ऊपर अपडेट करके इसका जो टेस्टिंग है पूरी तरह से कंप्लीट कर लिया है। और इस वीडियो में मैं इसी अपडेट के बारे में बताऊंगा कि आपको कौन-कौन से न्यू फीचर्स देखने को मिलता है, कौन से बग्स फिक्स हुए हैं, साथ ही इसका बैटरी परफॉर्मेंस किस टाइप से देखने को मिलता है, इसका गेम परफॉर्मेंस किस टाइप से देखने को मिलता है। इसके अलावा Realme GT 2 के अंदर Realme UI 5.0 based on Android 14 का अर्ली एक्सेस अपडेट कब तक देखने को मिलेगा, तो यहाँ पर मैं इस अपडेट का कंप्लीट डिटेल बताने वाला हूँ दोस्तों। तो इसके लिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अब यहाँ पर बग्स और फीचर्स वगैरह के बारे में बात करने से पहले यहाँ पर आप डिवाइस डिटेल चेकआउट कर सकते हैं, जहाँ पर ऊपर के साइड देखेंगे आपको Realme UI के साथ ऑफिशियल वर्जन देखने को मिलता है और Realme GT 2 का मॉडल नंबर RMX double three one two देखने को मिलता है। बात की जाए इस अपडेट के बेसिक इंफॉर्मेशन की, तो यहाँ पर आप देखेंगे 1413 ब्रैकेट में ई एक्स जीरो वन करके न्यू अपडेट देखने को मिलता है। और इस अपडेट का जो साइज है 23.83 MB का है और किसी यूजर को वन जी बी के आसपास का ये अपडेट देखने को मिलता है। और ये आपको Realme UI 4.0 के अपडेट के साथ ऑफिशियल वर्जन देखने को मिल जाता है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की, तो सिस्टम के अंदर यहाँ पर सिस्टम में जो भी छोटे मोटे नॉन इशू थे, बग्स वगैरह देखने को मिलता था, उसको यहाँ पर फिक्स करके बेटर कर दिया है, जिससे कि अब आपको बेटर एक्सपीरियंस देखने को मिलता है। साथ ही यहाँ पर जो डायनामिक कंप्यूटिंग इंजन है उसको ऑप्टिमाइज करके इम्प्रूव कर दिया है, जिससे कि जो battery life, speed, apps opening closing, swiping up down वगैरह जो है काफी स्मूथ और फास्ट देखने को मिलता है। साथ ही यहाँ पर सिस्टम में फ्लुएंसी प्रॉब्लम था, उसको भी यहाँ पर ऑप्टिमाइज करके बेटर कर दिया है। साथ ही दोस्तों, इससे पहले वाले अपडेट में काफी सारे यूजर को लेगिंग इशू देखने को मिलता था, यहाँ तक कि मेरे को भी लेगिंग इशू देखने को मिलता था, तो उस प्रॉब्लम को इस अपडेट के साथ फिक्स करके बेटर कर दिया है, जिससे कि अब आपको काफी smooth swiping up down, apps opening closing वगैरह देखने को मिलता है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की, तो वो आपको मिलता है दोस्तों सेटिंग के अंदर पासवर्ड एंड सिक्योरिटी के अंदर सिस्टम सिक्योरिटी को क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको गूगल प्ले सिस्टम अपडेट देखने को मिलता है। ये दोस्तों पहले फर्स्ट अगस्त 2023 का देखने को मिलता था, लेकिन इस अपडेट के बाद आपको फर्स्ट सितंबर 2023 का latest Google Play system update देखने को मिलता है।
इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों स्क्रीनशॉट के अंदर। अगर दोस्तों आप स्क्रीनशॉट लेते हैं थ्री फिंगर से तो उस टाइम पर फेलियर इशू देखने को मिलता था। कुछ कुछ सिचुएशन में थ्री फिंगर से स्क्रीनशॉट नहीं होता था, तो उस प्रॉब्लम को भी इस अपडेट के साथ फिक्स करके बेटर कर दिया है, जिससे कि अब आपको बेटर थ्री फिंगर्स स्क्रीनशॉट देखने को मिलता है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों नेटवर्क के अंदर। यहाँ पर दोस्तों जो नेटवर्क का स्टेबिलिटी है उसको यहाँ पर और भी ऑप्टिमाइज करके बेटर कर दिया है, जिससे कि अब आपको और भी बेटर नेटवर्क देखने को मिलता है। पहले दोस्तों कुछ कुछ यूजर को नेटवर्क अप डाउन का प्रॉब्लम होता था, कनेक्शन फेलियर इशू देखने को मिलता था, तो उस प्रॉब्लम को इस अपडेट के साथ फिक्स करके बेटर कर दिया है, जिससे कि अब आपको नेटवर्क प्रॉब्लम सॉल्व देखने को मिलता है। इसके अलावा बात की जाए Realme GT2 के अंदर Realme UI 5.0 based on Android 14 का अर्ली एक्सेस अपडेट कब तक देखने को मिलेगा, तो यहाँ पर Realme के ऑफिशियल रोडमैप के अनुसार Realme GT 2 को Q1 2023 में, I mean जनवरी, फरवरी और मार्च, इन तीन मंथ का Q1 होता है, जिसमें आपको फरवरी के लास्ट में Realme GT 2 को Realme UI 5.0 based on Android 14 का अर्ली एक्सेस अपडेट जो है देखने को मिल जाएगा। एंड गाइस बात की जाए इस अपडेट के बाद इसके बैटरी परफॉर्मेंस की, तो यहाँ पर दोस्तों इसका जो बैटरी परफॉर्मेंस है वो पहले से थोड़ा सा इम्प्रूव हुआ है। पहले दोस्तों काफी ज्यादा बैटरी ड्रेनिंग, ओवर हीटिंग का प्रॉब्लम फेस करना पड़ता था, उसको यहाँ पर थोड़ा सा इम्प्रूव करके बेटर कर दिया है। अब दोस्तों आपको better battery backup, battery usage देखने को मिलता है, लेकिन अभी भी दोस्तों थोड़ा सा बैटरी ड्रेनिंग का प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है, बट यहाँ पर पहले से काफी कम हो चुका है। साथ ही इसका जो चार्जिंग स्पीड है वो भी यहाँ पर सही देखने को मिलता है। एंड गाइस बात की जाए इस अपडेट के बाद इसके गेम परफॉर्मेंस की, तो यहाँ पर दोस्तों जो गेम परफॉर्मेंस है वो पहले से बेटर देखने को मिलता है। अभी आप गेम खेलते हैं तो आपको बेटर परफॉर्मेंस देखने को मिलता है, लेकिन दोस्तों अगर आप कुछ ज्यादा टाइम तक गेम खेलते हैं तो आपको और भी ज्यादा बैटरी ड्रेनिंग और ओवर हीटिंग का प्रॉब्लम देखने को मिलता है। साथ ही दोस्तों ओवर हीटिंग की वजह से यहाँ पर गेम में लेगिंग इशू और फ्रेम ड्रॉप इशू वगैरह भी देखने को मिल जाता है। बाकी आप नॉर्मल कंडीशन में गेम खेलते हैं तो आपको बेटर और स्मूथ गेम प्ले देखने को मिलता है। अब दोस्तों बात की जाए फीचर्स की, तो यहाँ पर दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इस अपडेट के बाद आपको कोई भी न्यू फीचर्स देखने को नहीं मिला है। लेकिन दोस्तों अगर आप Realme UI 5.0 based on Android 14 का APK file install करते हैं तो आपको कुछ कुछ न्यू फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। बाकी इस अपडेट के बाद आपको कोई भी न्यू फीचर्स देखने को नहीं मिलता है। तो यहाँ पर सबसे पहले फीचर्स की बात करें तो अगर दोस्तों आप कोई सा भी इमेज को वॉलपेपर सेट करते हैं, जैसे ही सेट एस वॉलपेपर करके अप्लाई करते हैं तो यहाँ पर आपको न्यू चेंजेस देखने को मिल जाता है। पहले दोस्तों आपको ये सेंटर में देखने को मिलता था, लेकिन दोस्तों अभी आपको लेफ्ट अलाइन में देखने को मिल जाता है, जो कि काफी कूल लुक देखने को मिल रहा है।
इसके अलावा बात की जाए अगले फीचर्स की तो वो आपको मिलता है दोस्तों रियलमी शेयर में। यहाँ पर देखेंगे दोस्तों, अगर आपको कोई भी वीडियो फोटो वगैरह शेयर करते हैं तो उसका जो डिवाइस का नेम है वो आपको कुछ इस टाइप से देखने को मिलता है। अगर वो फोटो वगैरह डाले रहते हैं तो यहाँ पर फोटो वगैरह देखने को मिलेगा। अगर वो कुछ भी डाला नहीं रहता है तो आपको ब्रांड का फुल नेम देखने को मिलेगा और छोटा सा फोन का आइकन देखने को मिलेगा। साथ ही आपको कुछ भी सेंड करते हैं इमेज वगैरह, वो सेंड होने के बाद ऑटोमेटिक आपको प्रीव्यू भी देखने को मिल जाता है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंजेस की तो वो आपको मिलता है दोस्तों सेटिंग के अंदर बैटरी के सेक्शन में स्मार्ट चार्जिंग और स्टॉप चार्जिंग एट 80% वाला फीचर्स देखने को मिल जाएगा। स्मार्ट चार्जिंग के थ्रू दोस्तों आपको जो ऑप्टिमाइज नाइट चार्जिंग वाला फीचर्स हैं वो यहाँ पर देखने को मिलेगा, जो कि आपके हैबिट को काउंट करके यहाँ पर चार्जिंग को परफॉर्म करेगा। साथ ही दोस्तों अगर आप स्टॉप चार्जिंग एट 80% को ऑन करते हैं तो वो 80% के बाद आपको काफी स्लो चार्ज देखने को मिलेगा, जिससे कि जो आपके बैटरी का हेल्थ है वो यहाँ पर सही देखने को मिलेगा। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों सेटिंग के अंदर कनेक्शन एंड शेयरिंग के अंदर ओ वर्क का। यहाँ पर दोस्तों आपको न्यू ओ वर्क देखने को मिलता है। पहले दोस्तों Oppo का ऑफिशियल ओ वर्क रहता था, लेकिन अब Realme के ही ओ वर्क देखने को मिल जाता है। ये दोस्तों आपको ऑनलाइन डाटा वगैरह यूज करने में काफी मदद करता है। इसके थ्रू दोस्तों आप कोई भी डाटा को क्लाउड में स्टोर कर सकते हैं, उसके बाद आप उस डाटा को कहीं भी जाकर यूज कर सकते हैं। बस आपको cloud dot Realme dot com में लॉगिन करना है, उसके बाद आप जो भी डाटा क्लाउड में अपलोड किए हैं उसको आप कहीं से भी यूज कर सकते हैं। साथ ही यहाँ पर कनेक्शन एंड शेयरिंग के अंदर ही Realme share का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। ये दोस्तों पहले आपको शो नहीं होता था, लेकिन अब आपको शो होने लगा है। साथ ही इसके अंदर जाएंगे तो आपको 10 मिनट के लिए ऑन ऑफ करने का ऑप्शन देता है। अगर आप 10 मिनट तक ऑन रखते हैं तो वो 10 मिनट के बाद ऑटोमेटिक ऑफ हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको Realme share का ऑप्शन शो हो गया है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों सेटिंग के अंदर नोटिफिकेशन एंड स्टेटस बार के अंदर। यहाँ पर दोस्तों आपको स्मार्ट सजेशन का फीचर्स देखने को मिलता है। ये फीचर्स दोस्तों जनरली करता क्या है, जिस प्रकार ऑलवेज ऑन डिस्प्ले में फूड डिलीवरी और म्यूजिक प्लेबैक का ऑप्शन दिया है, उसी प्रकार ये दोस्तों आपको notification panel, status bar, lock screen और ऑलवेज ऑन डिस्प्ले में फूड डिलीवरी और राइडिंग हाइलिंग का न्यू फीचर्स ऐड कर दिया है, जिसको दोस्तों आप ऑन करेंगे तो आपको notification panel, status bar, lock screen या फिर ऑलवेज ऑन डिस्प्ले में फूड डिलीवरी या राइडिंग हैलिंग का वो आपको शो होगा।
इसी के साथ अगर आप वेदर ऐप्स को इंस्टॉल करते हैं तो आपको न्यू वेदर ऐप्स का इंटरफेस देखने को मिलेगा। पहले दोस्तों ये वेदर इंफॉर्मेशन दिखाता है, वो यहाँ पर लेफ्ट अलाइन में था, जिसको यहाँ पर सेंटर में कर दिया है। साथ ही आपको नीचे में सनराइज और सनसेट का ऑप्शन देखने को पहले हाफ मून कट में देखने को मिलता था, उसको आप सीधे लाइन में कर दिया है। पहले ये हाफ मून में देखने को मिलता था। तो यहाँ पर काफी सारे छोटे-छोटे चेंजेस देखने को मिल जाते हैं और इन सभी छोटे-मोटे चेंजेस या फीचर्स को आप अपने फोन में यूज करना चाहते हैं तो उसके लिए दोस्तों मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अपने Telegram ग्रुप का लिंक जो है ऐड कर दिया है। आप यहाँ पर जाकर सिस्टम एप्लीकेशन को अपडेट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको Realme UI 4.0 and Realme UI 5.0 का काफी सारे सिस्टम एप्लीकेशन देखने को मिल जाता है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर अगर आप Realme UI 5.0 का एप्लीकेशन इंस्टॉल करते हैं तो केयरफुली इंस्टॉल कीजिएगा, क्योंकि दोस्तों कुछ कुछ ऐप्स में क्रैशिंग इशू वगैरह देखने को मिल जाता है। तो आप अपने रिस्क में केयरफुली इंस्टॉल कीजिएगा। अगर ऐप्स क्रैशिंग इशू वगैरह देखने को मिलता है तो वो आपकी जवाबदारी होगी, तो आप अपने रिस्क में इंस्टॉल कीजिएगा। तो ये रहा इस अपडेट का फुल रिव्यू। दोस्तों ये अपडेट आपको मिला है कि नहीं मिला है, और अगर मिला है तो कौन से बग्स और न्यू फीचर्स देखने को मिले, आप मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो इतना ही था दोस्तों इस वीडियो में। वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूले। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care दोस्तों।